सो गाइस आज हम बात करेंगे ओप्पो डिवाइसेस के ColorOS 13 beta version के बारे में। काफ़ी लोग कमेंट कर रहे थे कि आ, आपको कलर ओ एस थर्टीन का अपडेट कब तक मिलेगा, तो यहाँ पे हमें ऑफिशियल अपडेट तो नहीं मिला है, बट हमें बीटा वर्जन का अपडेट मिल चुका है और कैसे आप लोग उसे अप्लाई करेंगे पूरा डिटेल में हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। सो, जो अभी हम ओप्पो का फ़ोन यूज़ कर रहे हैं वो ओप्पो एफ नाइनटीन एस है, ठीक है। तो काफ़ी सारे फ़ोनों में हो सकता है कि बीटा का वर्जन आपको अप्लाई करने का ऑप्शन मिल गया होगा। तो सिंपल आपको अबाउट डिवाइस पे क्लिक करना होगा, अपने फ़ोन के अप टू डेट पे क्लिक करना है। अभी अगर हम यहाँ पे अपडेट को चेक करते तो आप लोग यहाँ पे देख पाएंगे कि अभी यहाँ पे देख सकते हैं कि वर्जन अप टू डेट दिखा रहा है। अभी हमें कोई भी वर्जन नहीं देखने को मिल रहा है। बट अगर आप लोग थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे, बीटा प्रोग्राम पे क्लिक करेंगे, तो यहाँ पे ये लोडिंग लेगा और फिर आपको बीटा पे क्लिक करना होगा। एप्लीकेशन नोटिस यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा आ, कि बीटा में कुछ कुछ आपको रिस्क देखने को मिलेंगे, तो आप लोग यहाँ पे इनको पढ़ सकते हैं। उसके बाद टेन सेकेंड के बाद अप्लाई नाउ का ऑप्शन आएगा, इस पर हम क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे ट्रायल वर्जन एप्लीकेशन आ जाती है और यहाँ पे आपको कलर ओ एस थर्टीन का बीटा वर्जन देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो I have read agree पे क्लिक कर देते हैं। देन यहाँ पे आप लोग कुछ भी डाल सकते हैं, ठीक है, इस तरीके से। देन सबमिट पे हम क्लिक कर देंगे। सो, यहाँ पे आपको जो है अपना ईमेल एड्रेस डालना होगा, ठीक है। ईमेल एड्रेस या फिर मोबाइल नंबर आप लोग डाल सकते हैं। तो सिंपल हम यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर ही डाल लेते हैं। सो, यहाँ पे हमने अपना ईमेल एड्रेस डाल दिया, उसके बाद सबमिट पे हम क्लिक कर देंगे। तो okay, incorrect your mobile number और ईमेल एड्रेस बता रहा है, तो हम फिर इसको चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे ये डन हो चुका है, जो कि ईमेल एड्रेस से नहीं हो रहा था, तो हमने फ़ोन नंबर डाल दिया यहाँ पे। अब यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग किस टाइप का आपको इंटरफेस देखने को मिल रहा है, काफ़ी लोडिंग ले रहा है ये। देन यहाँ पे हम देख सकते हैं your application was successful, the test version will be push to you if your application passes और रिव्यू, प्लीज़ बी पेशेंस, ठीक है। तो हमें यहाँ पे अभी थोड़ा सा वेट करना होगा। अब नेक्स्ट वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आ, कितने टाइम के बाद हमें वर्जन प्राप्त हुआ, ठीक है। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.